कि थोड़ी नटखट थोड़ी चंचल सयानी गांव की लड़की। गांव की लड़की कैसे होती है, मैंने यदि कहने का प्रयास किया है और आपको ये बातें पसंद आती है तो आप जरूर, आपका आशीर्वाद हम तक पहुंचे। कि थोड़ी नटखट थोड़ी चंचल सयानी गांव की लड़की, सलोनी सांभली गंगा का पानी गांव की लड़की है, जिससे तीज व्रत त्योहार कांगन में पड़ी तुलसी है, जिससे तीज व्रत त्योहार सांझा और संझ बाती, यही सृष्टि यही पहली कहानी गांव की लड़की।
जरा जोरदार तालियों के बीच में
आप सबको प्रणाम करता हूं। लगभग जो चेहरे मुझे दिख रहे हैं सब जाने पहचाने, कोई भाई, कोई बड़े भाई, कोई चाचा और सारे अपने परिवार के लोग हैं। वहां मैं देख पा रहा हूं माताएं बहनें बहनें बैठी हैं। मैं सबसे पहले अपनी चार पंक्तियां माताओं के लिए मैं रखना चाहता हूं, उनके चरणों में रखना चाहता हूं। इस पावन पर्व में हम लोग उपस्थित हुए हैं। सूर्य नारायण जागृति मंच का ये समृद्ध मंच है, इनकी निष्ठा का ये वरदान हम इसको मानते हैं। मैं अपनी चार पंक्तियां इन माताओं के चरण कि जिनके ममता स्नेह त्याग पर टिकी सृष्टि की नींव, कि जिनके ममता स्नेह त्याग पर टिकी सृष्टि की नींव, जिनके रक्त से सिंचित जीवन धरता धरा का जीव, लेकर हाथ में शब्द पुष्प और प्रेम भाव का रोली चंदन, सबसे पहले माँ तेरा सौ बार नमन शत शत बंदन, सबसे पहले माँ तेरा सौ बार नमन शत शत बंदन, सबसे पहले माँ तेरा सौ बार नमन शत शत बंदन। हमारे मित्र नीरज जी पधार गए हैं गया से। यह kavita की ताकत है कि सैकड़ों किलोमीटर से ड्राइव कर वो अपने मित्रों के साथ यहाँ पहुंचे हैं। आप इनका स्वागत करिए। हमारे नीरज जी पधारे हैं। मैं इसके बाद इस क्रम में चूंकि आपकी कुछ पंक्तियां मैं रखना चाहता हूं यहाँ पे। <clears throat> Bihar के लोग जिजीविषा में जीने वाले लोग हैं। जब ये कोरोना काल चल रहा था, पूरी दुनिया अस्त व्यस्त थी, फिर भी Bihar के लोगों ने कैसे कोरोना का हराया है। मैं अपनी चार पंक्तियां रखता हूं, सुनिएगा अमित भाई। <clears throat> कि कोरोना ने बदली दुनिया सारी है, कि चालू है मदिरा ठप दुनियादारी है, कि कोरोना ने बदली दुनिया सारी है, कि चालू है मदिरा ठप दुनियादारी है, कि मुंह झौसा कोरोना भी अब मान गया, कि मुंह झौसा कोरोना भी अब मान गया कि सब पर भारी भैया एक बिहारी है, सब पर भारी भैया एक बिहारी है, सब पर भारी भैया एक बिहारी है। हम सारे गांव के लोग हैं और गांव के लोग गांव के लोग किस तरह से अपने लक्ष्य को प्राप्त करते हैं। मैंने आ, कुछ पंक्तियां गांव के लड़कों पे लिखी है। क्या हमारे सामने जितने लोग बैठे हैं सब गांव से जुड़े लोग हैं। मैं गांव की पंक्तियां पढ़ता हूं, इसके बाद आपसे जुड़ने का प्रयास करता हूं। <clears throat> कि कदम दर झिटकियां चुनता रहा है गांव का लड़का। आपकी पंक्तियां सिर्फ आपके लिए। ये पंक्तियां जब भी कहीं मैं पढ़ता हूं लोग उसे बहुत सराहते हैं कि इन सारे बच्चे जो आ, यहाँ पे आपकी पंक्तियां आपकी पंक्तियां मैं आपको सुना रहा हूं, सुनेंगे कि कदम दर झिटकियां चुनता रहा है गांव का लड़का, हमेशा अपने ही जिद पर अड़ा है गांव का लड़का, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरा अंबर, जो अपने हौसलों से नाप आया है धरा अंबर, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गांव का लड़का, मगर दहलीज पर अब भी खड़ा है गांव का लड़का। और गांव का लड़का क्या करता है कि अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का, अलंगों आरियों पगडंडियों सा गांव का लड़का, शहर के चौक ऊंचे मंजिलों सा गांव का लड़का, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, जो नासा इसरो गूगल सहित मेटा को भी भाए, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गांव का लड़का, वो दिल से है अभी भी खिड़कियों सा गांव का लड़का। जब गांव के लड़के इतने विशेष होते हैं तो गांव की लड़कियां कैसी होती हैं। मैंने पंक्तियां अभी जस्ट लिखी है और ये सिर्फ बीएचयू में पढ़ा है, बस यहाँ पढ़ रहा हूँ। <clears throat> चरणों में रखना चाहता हूँ कि थोड़ी नटखट थोड़ी चंचल सयानी गांव की लड़की। गांव की लड़की कैसे होती है मैंने यदि कहने का प्रयास किया है और आपको ये बातें पसंद आती है तो आप जरूर आपका आशीर्वाद हम तक पहुंचे कि थोड़ी नटखट थोड़ी चंचल सयानी गांव की लड़की, सलोनी सांबली गंगा का पानी गांव की लड़की है, जिससे तीज व्रत त्योहार कांगन में पड़ी तुलसी, है जिससे तीज व्रत त्योहार, सांझा और संझ बाती, यही सृष्टि यही पहली कहानी गांव की लड़की, यही सृष्टि यही पहली कहानी गांव की लड़की। क्योंकि आगे तक आपको पहुंचना है। एक चाय पे मैंने kavita बहुत पहले लिखी थी, वो चाय की kavita इसलिए याद आ गई कि अभी कॉर्नर में वहां पे चाय बांटी जा रही थी और यहाँ पे कभी कभी लोगों को जब चाय नहीं मिली तो दिनेश देवघरिया भैया ने मुझे कहा कि भाई उधर क्या मिल रहा है। मैंने कहा भैया वहां चाय। कहा बस इस ससुरी चाय। तो मैंने बस वहीं पे पंक्तियां मैंने लिख दिया कि ई ससुरी चाय, ई ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाहूं ओजय मिल जाए, ई ससुरी चाय, ई ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाहूं ओजय मिल जाए, ई ससुरी चाय। की ऑफिस की थाना, की की ऑफिस की थाना की मरद और जनाना, की की ऑफिस की थाना की मरद और जनाना, चाहिए से रिश्ता पड़े है निभा। की की ऑफिस की थाना की मरद और जनाना, चाहिए से रिश्ता पड़े है निभाना। बूढ़ी दादी के बोरसी चाहे बाबा के बरसी, बोरे भोर बस बेड टी और कुछ नहीं सुहाए, ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाऊं ओजय मिल जाए, ई ससुरी चाय। बहुत बहुत धन्यवाद। कि ऑफिस की थाना की मरद और जनाना, चाहिए से रिश्ता पड़े है निभाना, बूढ़ी दादी के बरसी चाहे बाबा के बरसी, बोरे बोरे बेड टी और कुछ नहीं सुहाए, ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाऊं ओजय मिल जाए। बड़का लोग, अब चाय के भी डिफिनेशन बदल गए कि बड़का लोग अब पिए लगला कॉफी, कि बड़का लोग अब पिए लगला कॉफी, आ कॉफी के फ्लेवर में मिले लगलो टॉफी। कि बड़का लोग कि कि बड़का लोग अब पिए लगला कॉफी, आ कॉफी के फ्लेवर में मिले लगलो टॉफी। हमरा ले तो मट्ठे ठीक है, हमरा ले हमरा ले तो मट्ठे ठीक है, ई तनिको नहीं सोहाए, ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाऊं और ओजय मिल जाए, ई ससुरी चाय। अपने वो छोड़ देलक हमरा पकड़ा के, अपने अपने वो छोड़ देलक हमरा पकड़ा के, पिए हलू दही मट्ठा हमरा टकर टरका के, पिए हलू दही मट्ठा हमरा टरका के, लेके घूम रहलू हाँ ढेरों रोग बलाए, ई ससुरी चाय बड़ी बलाय, जे घर जाऊं ओजय मिल जाए, ई ससुरी चाय, ई ससुरी चाय, ई ससुरी चाय। बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।